प्रस्तुत को इंग्लिश में क्या कहते हैं, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। प्रस्तुत को इंग्लिश में आप Presented या submitted कह सकते हैं। Presented या submitted. जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि विद्यार्थियों ने अपने शोध निष्कर्ष कक्षा के सामने प्रस्तुत किए, तो आप कह सकते हैं students presented their research findings in front of the class. Students presented their research findings in front of the class. या अगर आप ये कहना चाहें कि टीम ने आगामी परियोजना के लिए अपना प्रस्ताव प्रस्तुत किया, तो आप कह सकते हैं the team submitted their proposal for the upcoming project. The team submitted their proposal for the upcoming project.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।